आज मैं ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको मुनाफा देखने को मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिला है पहले भी। और ऐसा penny stock penny stock भी नहीं कह सकते, एक बड़ी कंपनी है जो सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग करती है। काफ़ी अच्छा उसका अभी के टाइम में काफ़ी क्रैशेस देखने को मिल रहे हैं जैसे कि मार्केट के अंदर, और काफ़ी क्रैश चलते हुए नज़र आ रहे हैं। और ये कंपनी उसी क्रैशेस से जूझती हुई नज़र आ रही है। और ऐसे काफ़ी मतलब जिस जो इनका सीईओ है और फाउंडर है, को फाउंडर, तो वो इसी चीज़ों से जूझता हुआ नज़र आ रहा है। जैसे कि आपने सुना ही होगा कि आप टाइटल और थंबनेल से समझ ही गए होंगे कि मैं कौन से स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ, कौन से किसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये अडानी जी का एक ही स्टॉक है, अंबुजा सीमेंट, जिस स्टॉक की मैं आज बात करने जा रहा हूँ। और ये स्टॉक ऐसा स्टॉक है कि काफ़ी ज़्यादा आपको प्रॉफिट देता हुआ नजर आ रहा है। सारे स्टॉक गिरते हुए नजर आ रहे हैं, पर एक इकलौता एक स्टॉक ऐसा है जो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देता हुआ नजर आ रहा है। और इसने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दिए हैं पहले भी और अब भी बनाकर देगा। तो ऐसा पेनी स्टॉक है, आज मैं मिड कैप कंपनी बोल सकते हैं, पेनी स्टॉक नहीं है ये। और ये काफ़ी आपको भी बढ़िया प्राइस में मिलता हुआ नजर आ रहा है, काफ़ी अच्छे इसके, जहाँ पे अदानी जी के सारे मार्क स्टॉक्स और कंपनियाँ का StockMarket काफ़ी क्रैशेस होता हुआ नजर आ रहा है, पर इस स्टॉक का काफ़ी अच्छा ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है कंपनी। आपको अच्छा खासा ग्रोथ के साथ साथ में आपको काफ़ी अच्छा खासा पैसा अर्न करके भी, कमा के भी दे सकती है। और ये कंपनी डिविडेंड के साथ साथ में अच्छे खासे फंडामेंटल की बात करें तो काफ़ी अच्छा फंडामेंटल, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल इस फंडामेंटल की बात करें तो काफ़ी अच्छा फंडामेंटल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल इस कंपनी का देखने को मिलता है। और हम ऐसी ही आपको यही आशा करते हैं कि आपको अच्छा सा अच्छा स्टॉक ढूंढ कर लेकर आएँ और आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करा सकें। तो आपको बस हमें इतनी सी ही आपको काम करना है कि आपको इतनी छोटी सी स्माइल के लिए हम इतनी सारी मेहनत करते हैं और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग और काफ़ी बढ़िया रिसर्च करने के बाद में और काफ़ी डीपली रिसर्च करने के बाद में आपके लिए स्टॉक लेकर आते हैं। तो आपको बस इतना सा ही करना है। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट हो रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और जो बेल आइकन का बटन है उसे ऑल पे सेट कर दीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट या कुछ भी दिक्कत होती है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर सकते हैं। और आपको काफ़ी कुछ भी अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आपके किसी भी रिलेटिव को आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। आपको अगर कोई डाउट हो या किसी को कुछ बताना हो तो आप ये वीडियो शेयर्स भी कर सकते हैं। तो मैं आगे चलते हैं अपन स्टॉक की तरफ सीधा ही। जैसा कि मैंने पहले यहाँ पे आप देख लेते हैं चार्ट पैटर्न, आप यहाँ पर नज़र डालेंगे तो वन डे के अंदर भी आपको आप अच्छा खासा ग्रोथ करता हुआ नजर आ रहा है। और फाइव डे की बात करें तो अभी आपको लॉसेस देखने को मिलेंगे। वहीं अपन वन मंथ की बात करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा लॉसेस देखने को मिलेंगे 149 का, मतलब 149 का इसमें लॉसेस देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अपन अगर थ्री सिक्स मंथ का अगर चार्ट या पैटर्न देखते हैं तो आपको ट्वेंटी फोर रुपीज़ का आपको लॉसेस देखने को मिलता है, माइनस नेगेटिव देखने को मिलता है। बट आपको क्या है कि आप देख सकते हैं जहाँ पे इसका सपोर्टिंग लेवल था, जो इसने सपोर्टिंग लेवल चुना था पहले का, जो उसका सपोर्टिंग लेवल से यहाँ पे आप थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल करके ऊपर कर देता हूँ, आप अभी अब आपको यहाँ पे देखने में आसानी होगी। यहाँ पे जो सपोर्टिंग लेवल था इसका, उसी सपोर्टिंग लेवल के आसपास भी ये ट्रेड करता वीक, इसका 52 वीक की लोग के ऊपर अभी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको ऊपर एक अपॉर्चुनिटी भी बनती है कि आप इस स्टॉक को भी बाइंग करने के साथ साथ में अच्छा खासा ग्रोथ करते हुए वापस आपको अच्छा खासा बेनिफिट हो सकता है। जैसे कि आपको 52 वीक के हाई की बात करें तो यहाँ पे हाई में आप देख सकते हैं 600 के आसपास ये जाता हुआ स्टॉक नजर आया था पहले भी, तो आपको अच्छा खासा ग्रोथ करता हुआ नजर आ सकता है। उसी के साथ में अगर वन ईयर की बात करें तो आपको वन ईयर का यहाँ पे चार्ट शो नहीं हो रहा है, वन ईयर का यहाँ पे मैं चार्ट शो कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको प्लस फाइव परसेंट की यहाँ पे तेजी देखने को मिली। उसी के साथ में फाइव ईयर की बात करें तो आपको एक सौ तीन रुपये की तेजी देखने को मिल रही है। तो ये लॉन्ग टर्म की बेसिस की मैं बात कर रहा हूँ इस स्टॉक को लेकर। तो आपको अगर शॉर्ट टर्म या मिड टर्म की बात करें तो इंट्राडे की बात करें तो इंट्राडे के लिए इसके लिए आपको स्टॉक है नहीं। अब इससे अभी स्किप करके इस वीडियो से आप जा सकते हैं। तो मैं आपको फाइनेंशियल आपके एडवाइज़र से सलाह लेकर ही ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कीजिए कि मैं आपको कोई रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ। पहले ही आपका फंडामेंटल, आपके सोल्यूशन, आपके मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग ही आप ऐसे स्टॉकों में इन्वेस्टमेंट कीजिए। अभी आपको अडानी के ऊपर, अडानी जी के ऊपर काफ़ी रिसर्च, आपको काफ़ी लॉसेस के बारे में या किसी चीज़ के बारे में आपको नज़र आता हुआ नज़र आ रहा होगा। तो मैं एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि अडानी जी को लेकर आपको कोई भी आपका कोई भी डाउट हो तो वो आपका अलग फंडा है, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं एक टेक्निकल एनालिस्ट के साथ साथ में फंडामेंटल को देखकर ही मैं जो चीज़ होती है वही चीज़ मैं आपको बताता हूँ। मार्केट के हिसाब से क्या कामकाज है, मैं तो ये चीज़ है कंपनी क्या कामकाज करती है, कंपनी कितना प्रॉफिट कमा रही है, मैं उसी रिसर्च के ऊपर आपको ये फंडा, ये स्टॉक आपको बता रहा हूँ। देख कंपनी का यहाँ पर नाम देख सकते हैं, सबसे पहले अंबुजा सीमेंट कंपनी का नाम है। तो ये कंपनी आपको जानी मानी कंपनी है, आप आपके काफ़ी ज़्यादा अपने पूर्वजों के अपन छोटे थे जब से ये नाम सुनते हुए आ रहे हैं, तो आपको भी पता होगा कि ये एक स्टॉक काफ़ी पुराना स्टॉक है। तो ये कंपनी कहीं जाने वाली है नहीं, का इसमें लॉसेस गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, बट लॉन्ग टर्म बेसिस में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देती हुई ये कंपनी नज़र आती है। तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि आपको न्यूज़ बेस और हिंडनबर्ग की जैसी जो न्यूज़ आई है उसके ऊपर कंपनी का काफ़ी लॉसेस हो चुका है और काफ़ी हद तक सबका ये ओपिनियन रहा है। बट मैं आपको बता दूंगा इसमें गवर्नमेंट का कोई भी कोई लॉसेस नहीं है और काफ़ी जैसे न्यूज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि बड़ी बड़ी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग में मैं बात करूँ तो एस बी I इसने या पंजाब नेशनल बैंक हो गई, आईसीआई हो गई और एचडीएफसी बैंक हो गई, ऐसे जानी मानी एक्सिस बैंक हो गई, यहाँ तक कि सब बैंकों ने ये कह दिया कि हमने कोई ज़्यादा बड़ा लोन नहीं दिया है और अडानी जी को हमने कोई ज़्यादा बड़ा लोन नहीं दे रखा। और वाकई में अडानी जी के ऊपर कोई ज़्यादा बड़ा कर्जा भी नहीं है। कंपनी जो भी सारी कंपनियाँ हैं, तीस से ज़्यादा ऊपर की कंपनी अडानी जी के पास में है, बट किसी में भी ज़्यादा लॉसेस देखने को नहीं मिल रहा है और कोई भी कंपनियाँ ऐसी नेगेटिव फॉल में जाती हुई नजर नज़र नहीं आ रही है। बट और एक और प्लस पॉइंट मैं आपको एक और बता दूँ कि अडानी जी के जितना भी कर्जा है सब वो एडवांस में चुकता करते हुए नजर आ रहे हैं। इन्हों की जो लीज थी, अगर डेढ़ साल या दो साल की जो लीज बाकी है, जैसे कि काफ़ी अभी कंपनी है, एलआईसी हो गई या किसी चीज़ को, एलआईसी को जिन्होंने कोई बॉन्ड पे या इन्हों के जो शेयर्स हैं गिरवी रख रखे थे, तो वो गिरवी एक इन्हों का टाइम पीरियड अभी बाकी है, one one point two year या फाइव, वन पॉइंट फाइव, डेढ़ साल के समथिंग इनका अभी बाकी चल रहा है, बट ये अभी से ही चुकता हुआ करता हुआ नजर आ रहा है। तो फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको फाइनेंशियल की बात करें तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है कंपनी। रेवेन्यू की भी यहाँ पे देखो तो पुरानी कंपनी है तो यहाँ पे अभी की परसेंट की बात करें तो परसेंट की आपको मार्च की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जैसे कि यहाँ पे आपको one seven point fourteen trillion का रेवेन्यू जनरेट किया है कंपनी ने। तो यहाँ पे आप ये चीज़ देख सकते हैं। कंपैरिजन की बात करूँ तो यहाँ पे देखो X S C C limited company, UltraTech company जैसी बड़ी बड़ी कंपनी श्री सीमेंट कंपनी हो गई, इंडिया सीमेंट लिमिटेड हो गई, जेके हो गई, काफ़ी बड़ी ऐसी सारी कंपनियों के कंपैरिजन में चलती है, जैसे कि आपको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही मैं एक और स्टॉक आपको बताने जा, जा रहा हूँ, उसके अंदर भी आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा कमा सकते हैं। ये भी, ये कंपनी भी आपको मैं बता दूंगा अडानी जी की है और कोई भी मेरा प्रमोशन नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा, कोई प्रमोशन नहीं कर रहा, आपके फ़ायदे के लिए और आपके प्रमोशन के मतलब आपका बेनिफिट ही मेरा प्रमोशन है बस, और कुछ नहीं। आप अच्छा खासा पैसा कमा सको यही मेरा प्रमोशन होता है और यही मेरे लिए अच्छा होता है। तो मैं यहाँ पे एक कंपनी और बताना चाहूँगा जो भी अडानी जी की है, वो कंपनी के अंदर भी आपको देखो हाईएस्ट इसके वीक की बात करें तो 52 वीक के हाई की बात करूँ तो मैं ये भी कंपनी आपको 150 से 200 के पार जाती हुई नजर आई थी, बट अभी के टाइम में ये अपने पीक पॉइंट पे चलती हुई नजर आ रही है, पीक पॉइंट के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो इसके अंदर भी आप अच्छा खासा ग्रोथ करते हुए देख सकते हैं, आप इसमें अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आपको ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट आप इसमें शॉर्ट टर्म बेसिस पे आपको नज़र रख सकते हैं या इस पर आप इस पर नज़र रख सकते हैं। ये कंपनी का, इसका कंपनी का नाम यहाँ पे देख सकते हैं, डी बी कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो ये कंपनी का नाम यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो आपको जो अब बताने जा रहा हूँ थर्ड स्टॉक, अभी पीक, अभी जो थर्ड स्टॉक मैं बताने जा रहा हूँ तो वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं एसीसी लिमिटेड कंपनी का नाम है और यहाँ पे अपनी 52 वीक पीक के पीक पे का भी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। जैसे कि आप इसका करंट प्राइस देख सकते हैं one eighteen one sorry one thousand eighteen hundred eighty two अभी देखने को मिल रहा है। मतलब अठारह सौ बयासी रुपये आपको करंट प्राइस आपको देखने को मिल रहा है। इसका मैंने लाइफ टाइम का करंट चार्ट चला के देखा है, आपको फाइव ईयर का चार्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके पीक पॉइंट पे आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अभी इसके लोवेस्ट ट्रेड पे है, सपोर्टिंग लेवल के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो इस पे आपको अच्छा खासा ग्रोथ देखने को वापस मिल सकता है। और जैसे कि आपको बता दूं कि आपको अच्छा खासा इसमें बेनिफिट हो सकता है। आप इसमें अच्छा खासा मैं ये नहीं बोलता कि आपको ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है, बट आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पे या इसको इस स्टॉक पे आप नज़र रख सकते हैं। बस इतना सा है कि आप इस पर नज़र रखिए। जो मैंने सबसे पहले आपको अंबुजा सीमेंट लिमिटेड कंपनी का जो नाम बताया था, ये आपको मैंने इसलिए बताया था क्योंकि ये कंपनी मेरे लिए काफ़ी अच्छी कंपनी के रूप में भी देख रहा हूँ मैं इस कंपनी को। इसका फंडामेंटल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। जैसे कि फाउंडेड की बात करें 1993 में ये फाउंडेड हो गई थी और leading manufacturing cement manufacturing company है। जैसे काफ़ी लीडिंग, इंडिया की leading cement manufacturing manufacturing company है जो अभी अदानी जी के पास में है। और मेरी कोई आपको वो नहीं है कि आप अच्छा खासा इसमें पैसा कमा सकते हैं। मेरा यही है कि मोटिव यही है कि आप इससे अच्छा खासा पैसा कमाएं और आप अच्छे से ग्रोथ करते हुए नजर आए। मैं भी पैसा कमाऊँ तो उसके साथ में आप भी पैसा कमाएं, ना कि इसमें मैंने कोई पैसा लगा रखा है, ना मैंने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखा है। बट मेरी नज़र में भी मैंने यह खरीदने की सोच रहा हूँ तो उसके साथ में मैंने भी यह सोचा कि आपको भी ये सजेशन किया जाए। और मैंने फंडामेंटल इसके जो चेक किए, जो ऐसा मौका होता है वो कभी कभी बार आता है। जैसे कि यूक्रेन के टाइम में मार्केट क्रैश हुआ था, उस टाइम में भी ये तक वीक पीक पॉइंट पे नहीं आया था, तो अभी अपने पीक पॉइंट पे नज़र चलते हुए नजर आ रहा है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं 598 करोड़ रुपीज़ पे हाईएस्ट पे चलता था, वो अभी 247 रुपीज़ के आसपास इसका पीक पॉइंट है। बट उसी के बीच में ये ट्रेड करता हूँ, मिड में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। इसका मार्केट कैप की बात करूँ तो ये आप देख सकते हैं market cap seven seventy one thousand six hundred forty two crore रुपये इसका मार्केट कैप है। इकहत्तर हज़ार छः सौ बयालीस करोड़ रुपये इसका मार्केट कैप है। बुक वैल्यू की बात करूँ एक सौ इकतीस रुपये इसका बुक वैल्यू है। डिविडेंड कंपनी देती है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था वन पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट इसका डिविडेंड है। फेस वैल्यू की बात करूँ दो रुपये का फेस वैल्यू। आर ओ की बात करें तो सेवन पॉइंट थर्टी परसेंट यहाँ पर देखने को मिल जाए। पी रेशियो की बात करूँ thirty four eight eight percent आपको देखने को, ये थोड़ा हाई आपको देखने को मिल रहा है। आर ओ की बात करें तो आप टेन पॉइंट सेवन परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। डेट कंपनी के ऊपर कोई ज़्यादा नहीं है, जैसे कि मैंने पहले बताया कि कंपनी काफ़ी अच्छा है। फंडामेंटल मैंने रिसर्च करने के बाद में आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर डेट देख सकते हैं फोर हंड्रेड एटी थ्री करोड़ रुपए कंपनी के पास ओनली ऑन कर्जा है, तो ये कभी भी चुका सकती है। Zero point zero two percent debt है, मतलब कि ये कभी भी चुकाया जा सकता है। अर्निंग पर रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, जैसे कि अर्निंग पर रेशियो आप देख सकते हैं नाइन पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। टोटल एसेट्स की बात करूँ तो fifty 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 thousand twenty eight crore रुपये आपको टोटल असेट्स देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा माना जाता है। फ्री कैश फ्लो भी थ्री थाउजेंड थर्टीन करोड़ रुपये कंपनी के पास देखने को मिला है। फॉरेन इन्वेस्टर ने भी इसमें टेन पॉइंट सेवन परसेंट की इन्वेस्टमेंट कर रखी है। कंपनी का इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो यहाँ पे 215 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट होगा। रिजर्व की बात करें twenty five thousand six hundred fifty crore fifty crore रुपए यहाँ पर देखने को मिलता है। इंडस्ट्री पी के बाद नाइन ट्वेंटी नाइन परसेंट आपको देखने को मिल जाता है।
तो अपन बात करें यहाँ पर रिटर्न इन इक्विटी की तो अपन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेवन पॉइंट थर्टी परसेंट का रिटर्न इक्विटी कंपनी देती है। इंट्रेसिक वैल्यू की बात करूँ तो यहाँ पे देखो वन सिक्सटी सिक्स परसेंट आप हंड्रेड आपको देखने को मिल जाता है और डोमिनिक इन्वेस्टर ने भी सिक्सटीन परसेंट यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रखा है। उसी के साथ में यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रमोटर की जो होल्डिंग है तो यहाँ पे sixty three point two percent की आपकी प्रमोटर होल्डिंग आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा लॉजिक यही है कि आपको प्रमोटर होल्डिंग भी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे बात करूँ कि प्रॉन्स और कॉन्स की तो कंपनी क्या ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, जैसे कि मैंने पहले भी बता दिया। तो कॉन्स की बात करें तो कंपनी में थ्री ईयर से कोई अच्छा खासा ग्रोथ नहीं हो रहा है, वो चीज़ यहाँ पे दिखाई गई है। कंपेरिजन में बात करें तो यहाँ पे UltraTech, Shree cement, Ambuja cement, S cement, JK cement जैसी बड़ी बड़ी कंपनियों के कंपेरिजन में ये कंपनी कंपनी काम कर, करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे बात करें फाइव ईयर थ्री ईयर के रिटर्न्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इन कंपनियों के रिटर्न्स के अकॉर्डिंग आपको six point six point fifty six crore रुपए कंपनी ने फाइव ईयर के अंदर रिटर्न करोड़ रुपए का कामकाज करती हुई प्रॉफिट का ग्रोथ करती हुई नजर आई है। वहीं थ्री ईयर की बात करें तो आपको थोड़ा नेगेटिव पॉइंट देखने को मिलेगा, zero minus zero point fifty seven percent आपको माइनस देख, नेगेटिव देखने को मिलेगा। तो मैं यही आपको मोटिवेशन बता रहा हूँ कि मोटिव यही है कि आपको इसको लॉन्ग टर्म बेसिस पे ही देखना है, शॉर्ट टर्म या इसे इंटरडे के अकॉर्डिंग आप नहीं देख सकते। और सेल्स ग्रोथ की बात करें तो सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हैं लगातार कंपनी का इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर कंपनी लगातार आ, अपना शेयर से जो सेल्स ग्रोथ है वो बढ़ाती हुई नजर आ रही है, जैसे कि यहाँ पर आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर अपन बैलेंस शीट के अंदर देख सकते हैं तो वहाँ पे भी आपको सेल्स ग्रोथ बढ़ता हुआ नजर आएगा। सेल्स ग्रोथ पर अपन नजर डालते हैं तो यहाँ पर सेल्स ग्रोथ आपको देखो आठ हज़ार करोड़ से बढ़कर तीस हज़ार करोड़ तक जाता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो बहुत बढ़िया कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है बढ़िया होता हुआ नजर आ रहा है। इनका अदर इनकम की बात करें तो कंपनी की अदर इनकम दो दो सौ तीन करोड़ रुपए, टू हंड्रेड थ्री करोड़ रुपए की हुआ करती थी, वो बढ़कर हो गई थ्री हंड्रेड सिक्स करोड़ रुपए, यानी कि सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट बढ़ चुकी है यहाँ पे। और उसी के साथ में नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी के one thousand two hundred twenty seven crore रुपए हुआ करता था नेट प्रॉफिट, वो बढ़कर हो गया two hundred two thousand two hundred sixty one. तो यहाँ पे सीधा सीधा आपको डबल होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे भी आपको नेट प्रॉफिट भी कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अर्निंग पर शेयर की बात करें जहाँ पे एट परसेंट हुआ करता था, वो एट रुपीज़ हुआ करता था, वो बढ़कर हो गया नाइन पॉइंट ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो ये भी आपको अच्छा खासा आपको प्रॉफिट देखने को मिला। डिविडेंड की बात करें तो कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड देती है, जैसे कि आपको देख सकते हैं forty percent, forty three percent, forty four percent, forty six percent, fifty percent, fifty four percent, fifty percent, forty seven percent, fourteen percent, fourteen percent, one hundred fifty one percent, इतना ज़्यादा डिविडेंड पे आउट किया है इसने। करंट ईयर की बात करें तो ये करंट ईयर का ही आ रहा है, लास्ट फर्स्ट क्वार्टर रिजल्ट आया था उस टाइम का, ये सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट आ गया, वो फोर्टी फाइव परसेंट आपने डिविडेंड यहाँ पे दिया था उसी टाइम में। और यहाँ पे अभी करंट ईयर का इसने डिविडेंड पे आउट नहीं किया है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई गई है। कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ की बात करते हैं, यहाँ पर कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। उसी के साथ कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो आपको प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है। उसी के साथ में सीजीआर प्राइस एक्शन की बात करें तो आपको अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है कंपनी में। उसी के साथ में लास्ट रिटर्न इक्विटी की लास्ट ईयर की बात करें तो आपको सेवन परसेंट आपको देखने को मिल जाता है और टेन ईयर का भी आपको नाइन परसेंट आपको देखने को मिल जाता है। तो ये कि ये प्लस पॉइंट निकल कर आते हैं कंपनी में काफ़ी ज़्यादा। और अपन सीधा सीधा शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर नज़र डालते हैं यहाँ पे। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आपको मैं बता दूँ, जहाँ पे प्रमोटर्स के पास में यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आया, प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो कंटिन्यूसली एक ही रेंज में घूमती हुई नजर आई है। उसके साथ में आपको मैं बता दूं, फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पे अपनी होल्डिंग है थोड़ी सी डिक्रीज करती हुई नजर आई है। उसी के साथ में अपन बात करें डोमिनिक इन्वेस्टर की, तो डोमिनिक इन्वेस्टर ने यहाँ पे अपनी प्रमोटर होल्डिंग, होल्डिंग बढ़ाते हुए नजर आ रहा है। उसी के साथ में गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट ने भी अपनी जो होल्डिंग है बढ़ाते हुए नजर आए हैं। उसके बाद में आप देख सकते हैं जहाँ पे 0.20% हुआ करती थी वो 0.26% हो गई और डोमिनिक इन्वेस्टर की 14% हुआ करती थी, 14.16% हुआ करती थी, वो 16.71% हो गई है। और उसी के साथ में पब्लिक की भी थोड़ी बहुत होल्डिंग है जो बढ़ती हुई नजर आई है। उसी के साथ में देख सकते हैं जो प्रमोटर की जो होल्डिंग इन्होंने बेची थी वो पब्लिक के पास में जाती हुई नजर आई है। तो कहीं ना कहीं कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ करती हुई नजर आई है। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट हुए हुए हैं तो SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।